नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel money और digital news MDN पर। दोस्तों बात करने वाले हैं Indian Infotech and software limited stock के बारे में। सो गाइस, अभी के टाइम इस स्टॉक पर उतार चढ़ाव लास्ट मार्केट पर काफ़ी ज़्यादा नजर आए थे, पर अभी के टाइम दोस्तों लगातार इस स्टॉक में काफ़ी अच्छा रिवर्सल देखने को मिला और एक्सपर्ट की राय अभी के टाइम दोस्तों इस स्टॉक पर काफ़ी पॉजिटिव देखने को मिल रही है। तो अभी के टाइम कंपनी का फाइनेंशियल रिजल्ट पर क्या टारगेट देखने को मिल सकते हैं और चार्ट पैटर्न पर किस प्रकार की ग्रीन सिग्नल हम लोगों को मिल रहे हैं तो वो भी जानने वाले। तो जानकारी काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। प्राइस के रूप में अगर हम बात करें तो दोस्तों एक रुपये सत्तर पैसे पर लास्ट सेशन पर क्लोजिंग नजर आई थी। अब उतार चढ़ाव दोस्तों इस स्टॉक पर काफ़ी ज़्यादा बनते हुए नजर आए थे। जो हाई जंप की अगर हम बात करें तो एक रुपये तिहत्तर पैसे तक जंप नजर आई, एक रुपये अट्ठावन पैसे तक गिरावट नजर आई, क्लोजिंग रही सत्तर पैसे पर, काफ़ी पॉजिटिव देखने को मिली। पर इसी विपरीत सिंगल पाँच सेशन पर अगर हम बात कर ले तो दोस्तों सिंगल पाँच सेशन में सत्रह पॉइंट चौबीस प्रतिशत की रिटर्न्स की पॉजिटिविटी तेजी देखने को नजर आई थी और पच्चीस पैसे का उछाल हम लोगों को देखने को नजर आया। तो कहीं ना कहीं दोस्तों एक अच्छी जो अपडेट थी वो ये निकल के आई कि कहीं ना कहीं जो मार्केट का जो रिवर्सल था वो काफ़ी पॉजिटिव भी देखने को मिला है। पर लास्ट एक महीने की अगर हम बात करें दोस्तों इस स्टॉक की प्राइस एक रुपये सड़सठ पैसे से गिरकर अगर देखी जाए तो एक रुपये तैंतीस पैसे तक भी नजर आई। पर लास्ट टाइम अगर दोस्तों मार्च का महीना जैसे ही खत्म हुआ, मैंने आप लोग को पहले बताया था कि मार्च का महीना खत्म होगा तो मार्केट में एक बड़ा रिवर्सल नजर आएगा। और मार्च का महीना दोस्तों सत्ताईस मार्च से लेकर पाँच अप्रैल के बीच की अगर रैली की अगर बात की जाए तो काफ़ी अच्छी रैली हम लोग को नजर आई थी। जो रिटर्न्स के तौर पर अगर हम बात करें तो लगभग अट्ठाईस प्रतिशत की रिटर्न हम लोग को देखने को मिल चुकी है। तो फिलहाल मेरा तो सजेशन आप लोग को पर्सनल तौर पर यही होने वाला कि कंपनी आगे चलकर एक अच्छी रिकवरी हम लोग को दिखा सकती है, क्योंकि अभी टाइम कंपनी के मार्केट कैप में भी काफ़ी अच्छा रिवर्सल नजर आ रहा है और पिछले वन ईयर की जो प्राइस हम लोग को दो रुपये सत्तानवे पैसे नजर आ रही है तो उसमें भी दोस्तों हम लोग को काफ़ी जल्द एक नई जो प्राइस है वो देखने को मिल सकती है, जो आने वाले एक महीने के अंदर नजर आ सकती है। अब कमेंट्स जो देखने को मिल रहे हैं वो ये देखने को मिल रहा है कि कंपनी का रिजल्ट कब तक आएगा, किस प्रकार का रिजल्ट आएगा। तो दोस्तों उस बेस पर अगर हम बात करें तो कंपनी के रिजल्ट की जो डेट है वो फाइनल अनाउंसमेंट के तौर पर जारी नहीं हुई है, तो वो आप लोगों को मैं क्लियर कर दूं। साथ ही साथ दोस्तों अभी के टाइम जो आउटलुक जो देखने को मिल रही है रिजल्ट आने की, तो रिजल्ट दोस्तों हमें जो देखने को मिल सकता है वो नज़र आ सकता है कि अप्रैल के लास्ट वीक में या मई के फर्स्ट वीक में। तो ये दोस्तों अभी के टाइम आउटलुक्स के तौर पर सजेस्ट कर रहा हूँ, ऑफिशियल अपडेट नहीं है। अब प्रॉफिट की अगर खासकर बात की जाए तो कंपनी का प्रॉफिट काफ़ी ज़्यादा मल्टीबैगर नजर आएगा। अब उसके पीछे की रीज़न क्या है, तो दोस्तों इसके पीछे का जो रीज़न है वो ये देखने को मिला कि कंपनी की सेल्स की ग्रोथ में एक बढ़िया इजाफा नजर आया है। क्योंकि दोस्तों वर्तमान में हम बात करें मार्च दो हज़ार तेईस के अनुसार आंकड़ों पर अगर हम बात करें तो कंपनी की सेल्स सैंतालीस पॉइंट छः करोड़ की नजर आई थी। अब वर्तमान में दोस्तों छप्पन पॉइंट बावन करोड़ की सेल नजर आ रही है। प्रॉफिट पर अगर हम बात करें तो दोस्तों कंपनी का जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन पहले काफ़ी ज़्यादा वीक नजर आ रहा था, पर अभी के टाइम काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव देखने को नजर आया है। तो कहीं ना कहीं रिकवरी और रिवर्सल अभी के टाइम दोनों जो है काफ़ी पॉजिटिव नजर आ रहे हैं। नेट प्रॉफिट भी लगभग साढ़े पाँच करोड़ से ज़्यादा का नज़र आ रहा है। तो कहीं ना कहीं दोस्तों इस क्वार्टर रिजल्ट में कंपनी का जो प्रॉफिट बढ़कर अगर देखा जाए तो वो काफ़ी ज़्यादा मिल सकता है और कंपनी का प्रॉफिट लगभग साढ़े चार करोड़ देखने को मिल सकता है। तो फिलहाल यही सजेशन आप लोगों को करने वाला हूँ। फिलहाल आगे बढ़ने से पहले बता दूँ, चैनल पर नए हो तो दोस्तों चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन नोटिफिकेशन ऑल पर जरूर से सेलेक्ट कर लेना, क्योंकि दोस्तों अभी के टाइम कंपनी की जिस प्रकार सेल्स की ग्रोथ में बढ़िया इजाफा नजर आ रहा है, लगातार जो रैली है वो काफ़ी अच्छी नजर आ रही है। तो कहीं ना कहीं दोस्तों उतार चढ़ाव इस स्टॉक में बने, पर जो रिकवरी और जो रिवर्सल था वो काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव नजर आया। क्योंकि इसी प्रकार अगर प्रॉफिट लॉस पर जिस प्रकार मैंने आप लोग बताया कि कंपनी की सेल में अगर बढ़ोतरी नजर आ रही है तो पॉजिटिव डेटा आना काफ़ी ज़्यादा संभावित रहेगा और वही डेटा अभी टाइम देखने को मिल रहा है। क्योंकि दोस्तों एक अच्छे स्टॉक की पहचान के लिए जो रिक्वायरमेंट होती है जिसमें दोस्तों प्रॉफिट की ग्रोथ और सेल्स की ग्रोथ काफ़ी ज़्यादा कंपलसरी मानी जाती है। तो प्रॉफिट की ग्रोथ आप यहाँ पे देख सकते हैं कि उनचालीस सौ उनतीस करोड़ की एक हाई लेवल की दोस्तों जो प्रॉफिट की ग्रोथ है इस स्टॉक में अभी टाइम वर्तमान डेटा पर अवेलेबल है, उपलब्ध है। तो हमें दोस्तों ऑलरेडी इस बात से अंदाज़ा लगा लेना चाहिए कि कंपनी का जो रिजल्ट आने वाला है तो उसमें काफ़ी ज़्यादा प्रॉफिटेबल डेटा देखने को मिलेगा। तो अभी के टाइम हम लोग को दोस्तों पेशेंस के साथ इस स्टॉक में होल्डिंग क्रिएट कर लेनी चाहिए और मल्टीबैगर रिटर्न लेने के लिए भी दोस्तों हमें तैयारी कर लेनी चाहिए, क्योंकि अभी भी दोस्तों लो प्राइस पे बाय करने का जो चांस है वो अभी हमारे हाथ से गया नहीं है। क्योंकि अभी के टाइम भी इस स्टॉक की जो प्राइस है वो एक रुपया सत्तर पैसे पर देखने को मिल रही है। तो अभी भी दोस्तों हम बाइंग ऑर्डर अप्रूव कर सकते हैं, बाइंग ऑर्डर लगा सकते हैं, क्योंकि पिछले टाइम से भी इस स्टॉक में ऑपरेटर्स बेस का जो गेम था वो काफ़ी ज़्यादा चल रहा था, पर अभी के टाइम दोस्तों वो ऑलरेडी खत्म हो चुका है और कंपनी के दोस्तों सेल में काफ़ी बढ़िया इजाफा नजर आया, पर प्रमोटर्स की जो होल्डिंग है वो थोड़ी सी यहाँ पे कम देखने को मिल सकती है। पर अब अगर दोस्तों इस प्रकार ग्रोथ अगर कंपनी की बढ़ती है, अच्छा खासा पॉजिटिव कंपनी का डेटा निकल के आता है, तो दोस्तों इस चीज़ में भी काफ़ी जल्द एक बढ़िया इजाफा नजर आएगा। कंपनी के ऊपर कर्ज की अगर खासकर बात की जाए तो आमतौर पर कंपनी के ऊपर दोस्तों कर्ज काफ़ी ज़्यादा होता है, पर कंपनी के ऊपर ओनली तीस लाख रुपए का कर्ज है। तो दोस्तों कोई ज़्यादा बड़ा कर्ज है नहीं। तो मैं आप लोगों को सजेस्ट यही करूँगा कि जितना हो सके इस स्टॉक के ऊपर दोस्तों अब इन्वेस्टमेंट बढ़ा सकते हैं। कुछ ज़्यादा बड़ा इन्वेस्टमेंट हम लोग को करना नहीं है, थोड़ा सा इन्वेस्टमेंट आगे चलकर एक मल्टीबैगर रिटर्न दे सकता है। फिलहाल आपकी नज़र में इस स्टॉक की और कोई बेसिक जानकारी हो कमेंट सेक्शन में जरूर से बता देना। उम्मीद करता हूँ जानकारी पसंद आई होगी। पसंद आई वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो दोस्तों चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर देना और जानकारी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर से कर देना। और आपकी नज़र में कोई पेनी स्टॉक हो तो उसकी जानकारी कमेंट में पिन कर देना, एनालिसिस करके आपको जल्दी बता दिया जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट अमेजिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। जय Shri Krishna. Thanks for watching.